Hello and welcome. आज हमारे साथ हैं javed akhtar। पटकथा हो या गीत या फिर शायरी, जावेद ने जहां भी कदम रखा सक्सेस ने उनके कदम चूमे। उन्होंने संघर्ष भी खूब किया, कई कई रातें भूखे भी रहे, कहीं कोई सहारा नहीं था, लेकिन हौसले बुलंद थे। आखिरकार उनकी मेहनत रंग लाई। संवाद लेखन हो या शायरी, उन्होंने सफलता का नया इतिहास रचा। कई हिट फिल्मों के संवाद लिखे, गीत लिखे और कुछ नया करने का उनका सफर आज भी जारी है। तो चलते हैं जावेद के पास। तो आइए बातचीत शुरू करते हैं javed akhtar से। जावेद साहब, आज से 25 साल पहले आपने जो एक एंग्री यंग मैन को बनाया था, आज की डेट में अगर javed akhtar को किसी एक हीरो को बनाने की कोशिश करें तो उस हीरो का स्वरूप क्या होगा?
मुझे लगता है कि वो एंग्री यंग मैन से बहुत डिफरेंट होगा। वो एक शांत ठहरा हुआ आदमी होगा, जिसमें सेंस ऑफ ह्यूमर होगा, जो प्लेजेंट होगा, लेकिन वो वीक आदमी नहीं होगा। इसके साथ आमतौर से ऐसा लगता है कि जो लोग अशांत हैं वो मजबूत हैं और जो लोग शांत हैं उनमें कोई कमज़ोरी है, ऐसा नहीं है। वो एक उसूल वाला आदमी होगा लेकिन बोरिंग आदमी नहीं होगा। हीरो देखिए क्या होता है, हीरो अपने वक्त की जो मोरालिटी होती है और अपने वक्त की जो एस्पिरेशंस होते हैं उसका पर्सोनिफिकेशन होता है हीरो। क्योंकि मोरालिटीज़ वक्त के साथ चेंज होती हैं और एस्पिरेशंस वक्त के साथ चेंज होते हैं, इसलिए हीरो की इमेज भी चेंज हो जाती है।
बट बेसिकली हीरो में क्या बदलाव आता है? बदलाव तो राइटर की खुद की सोच में आता है।
यकीनन हीरो है क्या? हीरो वही तो है जो समाज की सोच है। समाज तय करता है कि किस तरह का इंसान हीरो है।
लेकिन समाज की उस सोच को क्या एक राइटर अपने ढंग से दिखा सकता है कि this is the the thought of the society and therefore I am portraying?
ऐसा नहीं है, ये कोई अलजेब्रा की थ्योरम नहीं है, लेकिन ये बड़ी इसमें एक गिव एंड टेक है, एक प्रोसेस ऑफ ऑस्मोसिस है जो कि टू वे है। समाज राइटर को इन्फ्लुएंस करता है इसलिए कि राइटर उसी समाज की पैदावार है, और राइटर इसलिए है राइटर कि वो थोड़ा ज़्यादा सोचता है तो वो समाज को इन्फ्लुएंस करता है। तो एक दूसरे से मिलजुल के चलते हैं, कुछ वो उसे देता है, कुछ वो उन्हें देते हैं, तो इस तरह से ज़िंदगी चलती है।
लेकिन उस समय का जो आपने हीरो क्रिएट किया था, wasn't he an alter ego of Javed Akhtar, of what Javed Akhtar was at that point of time?
देखिए, वो तो एक अकेले मेरा तो था नहीं, दो आदमियों ने मिल के वो काम किया था, सलीम साहब और मैं, और हम उस समाज का हिस्सा थे। हमने ऐसा सोचा नहीं था कि ये हमारी कंटेम्प्रेरी सोशल थिंकिंग है और यही एक सोशियो पॉलिटिकल रियलिटी है और ये मैसेज की साइकी है, ऐसा कुछ नहीं सोचा था।
पर उस एंग्री यंग मैन को जो आपने क्रिएट किया था, जिसकी जो पूरी जो सोच थी, उस सोच के पीछे javed akhtar की खुद की कितनी सोच थी? फॉरगेट अबाउट सलीम।
देखिए, है क्या कि राइटर और राइटिंग कोई वाटर टाइट कंपार्टमेंट्स में नहीं रहते हैं, वो बहुत जुड़े हुए हैं। तो कैरेक्टर तो इस राइटर की सेंसिबिलिटी, इसकी मेमोरी, इसके एक्सपीरियंस से ही निकलेगा। उस कैरेक्टर में जो आप इमोशन महसूस कर रहे हैं वो उसने अपने ही इमोशंस में से निकाल के उस कैरेक्टर में डाला है, वरना कहाँ से आएगा।
Did you feel that while writing for example Roop की रानी, चोरों का राजा और प्रेम, कि आपका जो खुद का राइटर है वो कहीं ना कहीं कुछ कोताही या बरत रहा है?
बिल्कुल सही कह रही है, बिल्कुल सही कह रही है, सही, बिल्कुल सही है कि उसमें वो एम्बिकल कॉर्ड राइटर और राइटिंग के बीच में नहीं है, तो राइटिंग जिंदा नहीं है, वो अलाइव नहीं महसूस हो रही।
Did you feel that? तो फिर क्यों लिखी आपने इस तरह की, की writing? Why did you do that?
देखिए,
वो और what made you to do that?
जब कोई भी आदमी, जब भी कोई आदमी काम कर रहा है तो वो अच्छा भी करेगा और बुरा भी करेगा, ये तो मुमकिन नहीं है कि वो हमेशा अच्छा करे।
That's
फिर होता क्या है कि जब आप एक काम आपका पेशा हो जाता है तो कभी-कभी उसे आप पूरी आरज़ू, पूरी तमन्ना और पूरे इमोशन के बगैर भी करते हैं, इसलिए कि वो काम है। जैसे कि एक नौ से पाँच का जॉब होता है ना कि आदमी जाना ही है, ये तो करना ही है, ये तो लिखना ही है, तो उसमें फिर मैकेनिकल भी हो जाए आदमी, ये भी मुमकिन है। कामयाबी का एक और बहुत बड़ा ख़तरा होता है कि बाकी लोग तो आपकी कामयाबी की नकल करते हैं, हद ये होती है कि आप ख़ुद भी अपनी कामयाबी की कभी-कभी नकल करने लगते हैं, जबकि कामयाब जब हुए तो नकल नहीं कर रहे थे। तो बजाय इसके कि हम अपने इमोशन से लिखें, हम अपनी फीलिंग से लिखें, हम अपने एक्साइटमेंट से लिखें, हम अपनी मेमोरी से लिखने लगते हैं कि हमने कैसा लिखा था, वो बड़ा अच्छा लगा था और ये अच्छा लगता है वैसा लिख दो। वो काम जो है दिखाई दे जाता है कि इसमें आपका अपना इमोशन, अपनी फीलिंग और अपना एक्साइटमेंट इन्वॉल्व नहीं था, इसलिए वो काम ज़िंदा नहीं लगता। और यही इन फिल्मों के साथ हुआ।
जब आपको ये रियलाइजेशन हुआ तो what was your instant reaction to it?
जी।
Oh, why did I do this? ऐसा कुछ लगा क्या?
यकीनन मुझे ऐसा लगा कि एज ए स्क्रिप्ट राइटर मैं कहीं मैकेनिकल हो गया हूँ और कहीं एक थकन मुझ में आ रही है और मैं उसे पूरे दिल से नहीं किया मैंने ये काम। और ये जिन पिक्चरों का आपने नाम लिया, जहाँ तक क्राफ्ट का ताल्लुक़ है, बहुत अच्छी है, उसके स्क्रीन प्ले के स्ट्रक्चर बड़े उम्दा है, मगर कमी क्या है? कमी ये है कि उसमें राइटर का इमोशन नहीं गया।
पर आप जब इन पिक्चरों को लिख रहे थे तो आपको इस चीज़ का एहसास नहीं हुआ?
अगर मुझे इसका एहसास होता तो मैं क्यों ऐसा करता? उस वक्त तो मुझे ऐसे ही लग रहा था कि हाँ ये ठीक हो गया है, लेकिन जब उन्हें करके पीछे पलट के देखता हूँ तो एहसास होता है।
जावेद साहब, जब आपकी और सलीम की दोस्ती जब टूट गई तो यू नेवर थॉट कि आप फिर किसी और के साथ पार्टनरशिप में राइटिंग करें या किसी और के साथ मिलके कुछ और लिखें?
नहीं, अगर किसी के साथ लिखना हो तो सलीम साहब जैसा तो कोई राइटर नहीं, बहुत अच्छे राइटर, बहुत बड़े राइटर हैं। तो जब उन्हीं के साथ मैं नहीं लिख रहा था तो दूसरे का क्या सवाल होता है, कोई सवाल ही नहीं था। तो अब मैं अकेले ही कर रहा था तो बस ठीक था, अकेले किया।
मतलब आपको लगता है कि हिंदी फिल्मों में और कोई ऐसा राइटर नहीं है आपके लेवल का जिसके साथ आप मिलकर लिख नहीं सकते हैं?
मेरे लेवल का नहीं, मैं तो ये बात सलीम साहब के बारे में कह रहा हूँ। और जो रेपो हम लोगों का रहा, जिस तरह से हमने साथ में काम किया, मैं नहीं समझता कि मैं किसी दूसरे राइटर के साथ उस तरह से काम कर सकता हूँ जैसे हम लोगों ने किया था कोई 10-11 साल, और वो बहुत अच्छा काम किया था। तो जब वो पार्टनरशिप ख़त्म हो गई तो फिर दूसरी पार्टनरशिप का क्या सवाल है, सवाल ही नहीं होता था।
कभी कोई मिले उसी कैलिबर का राइटर, आप उसके साथ लिखना पसंद करेंगे?
जी नहीं, बिल्कुल
क्यों? आप बहुत इंसुलेटेड हो गए हैं क्या?
नहीं, ये वजह नहीं है। अब वो ज़िंदगी का वो एक चैप्टर था, वो नहीं रहा, ख़त्म हो गया। अब मैं कुछ ऐसी ख्वाहिश नहीं दिल में।
अच्छा, अभी आपने कहा कि अगर राइटर खुद से गुजरेगा नहीं और अगर वो मेमोरीज पर लिखने लगेगा तो क्या लिखेगा, जैसे अभी आपने अपना खुद का जिक्र किया।
इसकी मिसाल यूँ ले लीजिए, आप यूँ समझेंगी कि जैसे एक एक्टर है, उसको एक इमोशनल सीन करना है। अब अगर वो अपने आप को वर्कअप करके उस स्टेट ऑफ माइंड में नहीं लाता है, बल्कि ये याद करता है कि पिछली पिक्चर में ये इमोशनल सीन मैंने कैसे किया था और वैसे कर देता है, तो आपको वो सीन नहीं टच करेगा। लेकिन अगर वो उस सीन में डूब जाता है और उस सीन के दर्द को महसूस करके एक्टिंग करता है तो आप पे दूसरा असर होगा। यही राइटर के बारे में भी है।
आपने जब अपनी तरकश लिखा तो आप फिर you went really down the memory lane, आप 40 साल पीछे चले गए, आप 8 साल के जादू हो गए और आप 15 साल के वो javed akhtar हो गए जिसे पढ़ने में बिल्कुल मन नहीं लगता था। Then how did you relive the all that? आपने उन सब चीज़ों को फिर कैसे रिलीव किया?
ऐसा नहीं है, इसको यूँ आप ना सोचिए कि एक आदमी है जो अब एग्जॉस्ट हो गया, अब उसके पास इमोशन नहीं बचा है, या एक आदमी है इसके पास इमोशन है और कॉन्स्टेंटली इमोशन ही रहेगा। ऐसा नहीं होता, ये मोमेंट्स हैं। आपका कुछ चीज़ों से कांटेक्ट टूट जाता है, कुछ चीज़ों से रहता है। किसी वक्त आप इंस्पायर हो जाते हैं, किसी वक्त आप इंस्पायर नहीं होते हैं। अ, उसी के बाद ये तो शायरी थी जो मैंने, जो तरकश की मेरी पोइट्री है वो मैंने कोई 8-9 साल में लिखी है, और तब लिखी जब मैं इंस्पायर महसूस कर रहा था। ये जो है Tarkash is a collection of my poetry जो मैंने 10 बरस में लिखी है। तो ये कभी एक दिन बैठ के लिखी हुई चीज़ ही नहीं है। ये एक पोएम ध्यान में आई, लिख ली, फिर कई बरस तक तो इनमें से कुछ छपा ही नहीं था, सिर्फ मैं लिखता था, कुछ 2 4 5 मेरे करीब के दोस्त थे वही सुनते थे।
तो वो धीरे धीरे जमा होता रहा। फिर जब वो इतना हो गया कि सोचा ये तो किताब बन सकती है, ये उसका कलेक्शन है। तो ये किसी कोई बहुत प्लान तरीके से काम हुआ नहीं।
Was it a career shift आपके लिए जब आपने फिल्मों का स्क्रिप्ट राइटिंग छोड़ करके और पोइट्री अपनी विरासत से, जैसे आपने कहा कि मैंने समझौता कर लिया।
अब ये भी अब ये भी कुछ ऐसा हुआ कि it was not an overnight decision, it was a process of a very long fade in and fade out. Scripts मैं लिख रहा था और लिरिक राइटिंग शुरू हो गई साथ में। मेरी बहुत सी फिल्में हैं जिनमें स्क्रिप्ट भी मेरी है और गाने भी मेरे हैं। और फिर वो धीरे धीरे अपनी स्क्रिप्ट के अलावा दूसरों के भी गाने लिखने लगा। फिर आहिस्ता आहिस्ता कुछ गाने पे एम्फेसिस बढ़ता चला गया। फिर ये हुआ कि मैं स्क्रिप्ट धीरे धीरे छोड़ी थी। अब मैं फिर लिखने वाला हूँ। अब पिछले कई बरस से मैंने स्क्रिप्ट नहीं लिखी थी। अब मेरा फिर दिल चाह रहा है। अब मेरा दिल चाह रहा है तो मेरा, मैं सोचता हूँ मुझे लिखना चाहिए, इसलिए कि काफ़ी दिनों से मैं बिना दिल चाहे लिख रहा था। अब मेरी मर्ज़ी ऐसी हो रही है कि फिर लिखूँ।
अच्छा, तो आप मेरी मर्जी के ऊपर चलते हैं।
नहीं, मर्ज़ी तो खैर ज़िंदगी में थोड़ी दूसरों की भी रखनी चाहिए, कुछ अपनी कुछ दूसरों की, इसलिए कि सिर्फ अपनी मर्ज़ी पे तो ज़िंदगी नहीं चलती। लेकिन ऐसा है कि खाना तभी खाना चाहिए जब भूख लग रही हो। तो मैंने बिना भूख के कुछ खाना खाया है ज़िंदगी में, वो अच्छी बात नहीं थी। अब मुझे वाकई भूख लग रही है तो मेरा दिल चाह रहा है लिखने को, तो अब मैं लिखूँगा।